नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
गणतंत्र दिवस पर राज्यपाल Ranchi में और मुख्यमंत्री dumka में करेंगे ध्वजारोहण। गणतंत्र दिवस पर राज्यपाल रमेश बैस Ranchi में झंडोत्तोलन करेंगे, जबकि मुख्यमंत्री hemant सोरेन dumka में ध्वजारोहण करेंगे। बता दें, कोरोना संक्रमण को देखते हुए राज्य भवन में गणतंत्र दिवस के अवसर पर 26 जनवरी को एट होम कार्यक्रम रद्द कर दिया गया है। इसके अगले दिन 27 जनवरी को राज्य भवन में ही होने वाला सामूहिक बैंड डिस्प्ले भी नहीं होगा। वहीं दूसरी ओर गणतंत्र दिवस समारोह के दौरान संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम साहेबगंज में, जबकि वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव लोहरदगा में झंडोत्तोलन करेंगे। बता दें, मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग की ओर से मंत्रियों के झंडोत्तोलन कार्यक्रम की जानकारी संबंधित जिलों के उपायुक्तों को दे दी गई है और उपायुक्तों से आवश्यक कार्रवाई सुनिश्चित करने के लिए कहा गया है। मौसम विभाग के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ के कारण Jharkhand का मौसम एक बार फिर 22 जनवरी से बदल गया है। बता दें, Jharkhand के कई हिस्सों में 23 व 24 को बारिश के साथ ओलावृष्टि की संभावना है। वहीं 25 व 26 जनवरी को कुहासा छाया रह सकता है, शीतलहर भी चल सकती है। बता दें, गणतंत्र दिवस के दिन 26 जनवरी को मौसम साफ रहने का अनुमान है, लेकिन सुबह में कुहासा रहेगा। समारोह कोविड प्रोटोकॉल के दायरे में मनाया जाएगा। बता दें, मोराबादी में होने वाले मुख्य समारोह को लेकर मैदान में आगंतुकों के लिए गैलरी, अतिथियों के लिए स्टेज व साउंड बॉक्स के लिए टावर आदि का निर्माण किया जा रहा है। मैट्रिक इंटर की परीक्षा पर अगले हफ्ते की बैठक में लिया जाएगा फैसला। मैट्रिक व इंटर की परीक्षा को लेकर अगले सप्ताह तक अंतिम निर्णय लिए जाने की संभावना है। बता दें, Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ओर से इस संबंध में जल्द ही स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को वस्तु स्थिति से अवगत करा दिया जाएगा। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो ने गुरुवार को जैक के अधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक में जैक के कार्यों की जानकारी ली। वहीं कक्षा आठ से लेकर इंटर तक की परीक्षा की तैयारी की समीक्षा भी की गई। बता दें, राज्य में कोविड नाइन्टीन संक्रमण के कारण फिलहाल इकतीस जनवरी तक विद्यालय बंद है। इस कारण परीक्षा को लेकर सरकार से अनुमति लेने का निर्णय लिया गया है। सीबीएसई बोर्ड टर्म टू परीक्षा के लिए सैंपल पेपर जारी। सीबीएसई ने दसवीं और बारहवीं बोर्ड के विद्यार्थियों के लिए टर्म टू परीक्षा का सैंपल पेपर जारी कर दिया है। बता दें, सैंपल पेपर जारी होने के साथ ही स्कूल इन प्रश्नों को हल कराकर विद्यार्थियों को परीक्षा का अभ्यास करा रहे हैं। बता दें, मैथ विषय की वरीय शिक्षिका जयश्री सिन्हा ने कहा है कि इस बार विद्यार्थियों से डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड प्रश्न पूछे जाएंगे ताकि दो घंटे के समय में सभी प्रश्नों को आसानी से हल कर सके। उन्होंने बताया कि परीक्षा 40 अंक की होगी। वहीं बारहवीं के विद्यार्थियों से प्रश्न पत्र में कुल 14 प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रश्न पत्र को चार खंड में बांटा गया है।
नक्सली महाराजा प्रमाणिक ने AK47 के साथ किया आत्मसमर्पण। 10 लाख का इनामी भाकपा माओवादी का जोनल कमांडर महाराजा प्रमाणिक दोपहर करीब एक बजकर तीस मिनट में Ranchi प्रक्षेत्र के आईजी पंकज कंबोज के कार्यालय में विधिवत आत्मसमर्पण कर दिया। बता दें, वह पिछले तीन महीने से Jharkhand पुलिस के साथ अनधिकृत रूप से नक्सलियों के खिलाफ चल रहे अभियान में साथ था। पुलिस विधिवत रूप से उसका आत्मसमर्पण करा दिया। बता दें, सरायकेला, खूंटी व पश्चिमी सिंहभूम सहित Ranchi जिले में भी महाराज प्रमाणिक के दस्ते में दर्जन भर बड़ी घटनाओं को अंजाम दिया गया। Jharkhand के मॉडल स्कूलों के बच्चे बनेंगे स्मार्ट, लैंग्वेज लैब में सीखेंगे अंग्रेजी। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की राज्य में शिक्षा के स्तर में सुधार की परिकल्पना जल्द मूर्त रूप लेगी। बता दें, मॉडल स्कूल के निर्माण की मॉनिटरिंग मुख्यमंत्री खुद कर रहे हैं ताकि Jharkhand के बच्चों को जल्द से जल्द गुणवत्तापूर्ण शिक्षा से आच्छादित किया जा सके। वर्तमान में करीब 80 मॉडल स्कूल का निर्माण कार्य प्रगति पर है। स्कूलों में लैंग्वेज लैब की स्थापना के साथ स्पोकन इंग्लिश कोर्स तैयार कर विद्यालयों को संचालित किया जाएगा। Jharkhand बिहार में नक्सली बंदी को लेकर पुलिस व रेलवे अलर्ट। भाकपा माओवादी की ओर से 27 जनवरी को आहूत बिहार Jharkhand बंद के मद्देनजर Jharkhand पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों के एसपी को अलर्ट किया है। बता दें, खुफिया विभाग ने मुख्यालय को सूचना दी है कि बंद के दौरान नक्सली Jharkhand में अपने प्रभाव वाले क्षेत्र के इलाके में पुलिस की टीम पर हमला कर सकते हैं। इधर भाकपा माओवादियों का प्रतिरोध दिवस शुरू हो गया है। बता दें, इस बीच रेलवे ने भी सुरक्षा को लेकर तैयारी कर ली है। आपको बता दें कि भाकपा माओवादी ने प्रशांत बोस और शीला मरांडी को राजनीतिक बंदी का दर्जा दिए जाने की मांग की है। Jharkhand में शराब की होम डिलीवरी पर विपक्ष का प्रहार। Jharkhand में शराब की होम डिलीवरी होगी, इसको लेकर राज्य सरकार के उत्पाद विभाग ने वित्तीय वर्ष 2022-23 के दौरान राजस्व की बढ़ोतरी के लिए काम करना शुरू कर दिया है। बता दें, Jharkhand सरकार के इस निर्णय पर सूबे के मुख्य विपक्षी दल भाजपा ने हेमंत सरकार को घेरा है। शुक्रवार को जारी बयान में भाजपा प्रदेश प्रवक्ता सह पूर्व विधायक कुणाल ने निर्णय पर तंजा कसते हुए कहा है कि Jharkhand सरकार कोरोना के इस दौर में लोगों को दवा के स्थान पर शराब पिलाने को आमादा है। बता दें, बीजेपी प्रदेश प्रवक्ता षड़ंगी ने कहा कि कोरोना के मुश्किल हालात के बीच जहां लोग स्वास्थ्य सुविधाओं को बेहतर करने को लेकर चिंतित है, वहीं राज्य की हेमंत सरकार शराब की होम डिलीवरी करने की योजना बना रही है। गढ़वा के बिजनेसमैन से 11 लाख की ठगी। गढ़वा थाना क्षेत्र के झोरा गांव निवासी दशरथ राम से माइक्रो फाइनेंस कंपनी के नाम पर ग्यारह लाख तीस हजार रुपए की ठगी करने का मामला सामने आया है। बता दें, ठग ने बंडल में 40 लाख रुपए का सादा कागज पीड़ित दशरथ राम को दिया। बंडल को खोलते ही उसके होश उड़ गए। इस संबंध में पीड़ित दशरथ राम ने गढ़वा थाने में शिकायत भी दर्ज कराई है। बता दें, पीड़ित दशरथ राम ने घटना की जानकारी देते हुए बताया कि उनका गढ़वा थाना क्षेत्र के टेंडी हरैया गांव में सीमेंट छड़ का दुकान है। उन्हें एक व्यक्ति द्वारा चार माह से माइक्रो फाइनेंस कंपनी के नाम पर 50 लाख रुपए का लोन देने का झांसा दिया जा रहा था। उसने झांसे में आकर उसे 11 लाख रुपए सिक्योरिटी मनी के नाम पर भी दे दिया है। Jharkhand में गुरुवार को चौबीस सौ उनचास नए केस मिले हैं, जबकि बयालीस सौ तिरासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में गुरुवार के आंकड़े के अनुसार कुल एक्टिव केस की संख्या पच्चीस हज़ार पाँच सौ इक्यासी है। भारत में तीन लाख सोलह हज़ार पाँच सौ चौरानवे नए केस मिले हैं, जबकि दो लाख तीस हज़ार आठ सौ सत्ताईस मरीज स्वस्थ हुए। वहीं भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या इक्कीस लाख चार हज़ार आठ सौ इक्कीस है। लातेहार में बिजली बिल वसूलने गए जूनियर इंजीनियर पर जानलेवा हमला। बिजली बिल बकायेदारों से वसूली करने गए Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड के जूनियर इंजीनियर समेत अन्य कर्मचारियों पर शुक्रवार को लोगों ने जानलेवा हमला कर दिया। बता दें, इस हमले में जूनियर इंजीनियर वीरेंद्र कुमार चौधरी बुरी तरह घायल हो गए हैं। उनके दोनों हाथ टूट गए हैं, वहीं शरीर पर कई जगह पर गहरे जख्म हैं। उनका इलाज एक अस्पताल में चल रहा है। बता दें, मामला लातेहार जिले के छिपादोहर थाने के कुचिला गांव का है। ग्रामीणों के हमले के बाद स्थिति इतनी विकट हो गई कि एक अन्य अभियंता जान बचाकर भाग खड़े हुए। वहीं इस घटना के बाद वहां के इंजीनियरों एवं Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड के कर्मचारियों ने कामकाज ठप कर दिया है। आदर्श विद्यालय के बच्चों को स्मार्ट बनाने के लिए शिक्षकों, प्रधानाध्यापकों को मिल रही ट्रेनिंग। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की राज्य में शिक्षा के स्तर में सुधार की परिकल्पना जल्द मूर्त रूप लेगी। बता दें, अच्छी और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा गरीब, किसान, वंचित, पिछड़ों के बच्चों को भी प्राप्त हो, इसके लिए मुख्यमंत्री ने पंचायत स्तर पर मॉडल स्कूल का निर्माण कार्य शुरू किया है। बता दें, मॉडल स्कूल के निर्माण की मॉनिटरिंग मुख्यमंत्री खुद कर रहे हैं ताकि Jharkhand के बच्चों को जल्द से जल्द गुणवत्तापूर्ण शिक्षा से आच्छादित किया जा सके। वहीं वर्तमान में करीब 80 मॉडल स्कूल का निर्माण कार्य प्रगति पर है। स्कूल संचालन का नेतृत्व करने वाले प्रधानाध्यापकों की क्षमता और नेतृत्व क्षमता विकसित करने के लिए उन्हें प्रशिक्षित करने का भी कार्य जारी है। शिक्षा विभाग ने इसके लिए प्रखंड स्तर पर 325 प्रधानाध्यापकों का प्रशिक्षण हेतु निबंधन कराया है। इक्कीस हजार विद्यार्थियों को टैब के साथ दो जीबी डेटा मुफ्त देगी सरकार। कल्याण विभाग के 136 आवासीय विद्यालयों के इक्कीस हजार विद्यार्थियों को राज्य सरकार टैब के साथ एक साल तक दो जीबी फ्री डेटा उपलब्ध कराएगी। बता दें, अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति और पिछड़ा वर्ग के इन छात्रों के लिए टैब के साथ ही रिचार्ज और सिम कार्ड की व्यवस्था सुनिश्चित की जाएगी। टैब में सभी महत्वपूर्ण और आवश्यक शिक्षण सामग्री पहले से ही रहेंगी। बता दें, कल्याण विभाग के आवासीय विद्यालयों में पढ़ने वाले कक्षा एक से बारहवीं तक के सभी छात्र छात्राओं को मुफ्त टैब दिया जाएगा।
पुलिस कर्मियों को देना होगा आयकर विवरण। राज्य पुलिस में चतुर्थवर्गीय से लेकर इंस्पेक्टर रैंक के पदाधिकारियों को वित्तीय वर्ष 2021-22 का आयकर विवरण और बचत का विवरण देना होगा। ऐसा नहीं करने वाले पुलिसकर्मियों के वेतन पर रोक लग सकती है। बता दें, राज्य पुलिस के कर्मियों को आदेश दिया गया है कि सभी बचत की गई राशि के प्रमाण पत्र का विवरण लेखा शाखा में जमा करें। पुलिस कर्मियों को 1 अप्रैल 2021 से 1 फरवरी 2022 तक के बचत की जानकारी देनी है। पुलिस विभाग के आदेश के मुताबिक 10 फरवरी तक आयकर विवरण देने वाले पुलिस पदाधिकारियों कर्मियों को ही फरवरी माह का वेतन समय पर मिल पाएगा। राष्ट्रीय मतदाता दिवस पर ऑनलाइन होगी प्रतियोगिताएं। Ranchi में राष्ट्रीय मतदाता दिवस के आयोजन को लेकर तैयारी की जा रही है। बता दें, इस दौरान डीसी ने कोरोना को देखते हुए ऑनलाइन प्रतियोगिता आयोजन कराने का निर्देश दिया है। Ranchi के उपायुक्त छवि रंजन ने कहा है कि कोरोना संक्रमण के मद्देनजर राष्ट्रीय मतदाता दिवस पर प्रतियोगिताओं का आयोजन ऑनलाइन माध्यम से होगा। उन्होंने सभी विद्यालयों एवं शैक्षणिक संस्थानों में कोविड नाइन्टीन से संबंधित दिशा निर्देश के अनुसार इस वर्ष राष्ट्रीय मतदाता दिवस पर निर्वाचन आयोग द्वारा निर्धारित थीम के अनुरूप वाद विवाद, परिचर्चा, विभिन्न तरह की प्रतियोगिता जैसी पेंटिंग, गान, चित्रांकन, निबंधन आदि का आयोजन कराने का निर्देश दिया है। देवघर से आधा दर्जन साइबर क्रिमिनल्स गिरफ्तार। साइबर क्रिमिनल्स तरह तरह के हथकंडे अपनाकर लोगों को ठगी का शिकार बना रहे हैं। बता दें, कभी बैंक अधिकारी बनकर तो कभी केवाईसी अपडेट के नाम पर तो कभी गेमिंग ऐप के माध्यम से ठगी कर रहे हैं। ताज़ा मामला विभिन्न मोबाइल एवं इंस्टॉल कराकर लोगों को ऐप के माध्यम से ठगी का शिकार बनाने का आया है। बता दें, देवघर के साइबर पुलिस की टीम ने देवघर जिले के पथरा ओपी क्षेत्र के रांगमटिया गांव में छापेमारी कर आधा दर्जन साइबर क्रिमिनल्स को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपियों के पास से पुलिस ने सात मोबाइल फोन, तेरह सिम कार्ड एवं एक एटीएम कार्ड भी बरामद किया है। गुमला में ग्रामीण महिलाओं ने नशा मुक्त बनाने का लिया संकल्प। गुमला जिला अंतर्गत पालकोट प्रखंड को नशा मुक्त बनाने को लेकर ग्रामीण महिलाएं एकजुट हुई। बता दें, पालकोट थाना पुलिस के साथ मिलकर महिला मंडल की इन ग्रामीण महिलाओं ने हड़िया और शराब बिक्री करने वालों के खिलाफ अभियान भी चलाया। इस दौरान साप्ताहिक बाजार में हड़िया शराब बेचने पर और पीने वालों को खदेड़ा भी गया। वहीं आगे से इसकी बिक्री या सेवन नहीं करने को लेकर चेतावनी भी दी गई। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाएं, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.